हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन ज़रूर बजा लें। तो मैं आज आप सभी के लिए लेकर आया हूँ गुप्त काल। तो गुप्त काल का पार्ट थर्ड। तो आइए गुप्त काल के बारे में जानते हैं जानते हैं गुप्त काल। तो गुप्त काल या गुप्त साम्राज्य की स्थापना श्री गुप्त ने 240 ईस्वी में किया था। गुप्त वंश की स्थापना सामंतों के अधीन किया गया। गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक चंद्रगुप्त प्रथम को माना जाता है। श्री गुप्त की राजधानी राजगीर थी। चंद्रगुप्त प्रथम ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्रा को बनाया और चंद्रगुप्त प्रथम 319 कितना 319 ईस्वी में अपना राज्याभिषेक कराया और राज्य अभिषेक के उपलक्ष्य में एक सम्मत चलाया जो गुप्त सम्मत कहलाया। गुप्त सम्मत तथा शक सम्मत के बीच 241 वर्षों का अंतर था। चंद्रगुप्त प्रथम ने अपना विवाह लिच्छवी की राजकुमारी कुमार देवी से किया तथा इसके उपलक्ष्य में राजा रानी नाम का सोने का सिक्का जारी किया। गुप्त वंश का प्रथम शासक चंद्रगुप्त प्रथम ने सर्वप्रथम सोने का सिक्का चलाया था। चंद्रगुप्त प्रथम की मृत्यु के बाद अगला शासक समुद्रगुप्त बना। कौन बना? समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त ने अपना राज्याभिषेक कब करवाया? 355 ईस्वी में करवाया। समुद्रगुप्त ने अपने साम्राज्यवादी प्रवृत्ति के कारण उनको भारत का नेपोलियन कहा गया। समुद्रगुप्त के बारे में विशेष जानकारी प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख से मिलती है। प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख के रचनाकार हरिसेन थे और हरिसेन समुद्रगुप्त के दरबार में रहते थे। समुद्रगुप्त एक विद्वान थे। इन्होंने कृष्ण चरित्रम नामक पुस्तक की रचना की और ये विद्वान के साथ साथ कवि भी थे, इसलिए इन्हें कविराज के नाम से भी जाना जाता है। समुद्रगुप्त को सिक्कों पर वीणा बजाते हुए देखा गया और आप लोग जानते होंगे कि सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र वीणा है। समुद्रगुप्त जब खुश होता था तो कुबेर के समान दान करता था, लेकिन जब गुस्से में यमराज से भी ज़्यादा भयानक होता था। ये सारी बातें एरन अभिलेख में बताया गया है। 375 ईस्वी में समुद्रगुप्त की मृत्यु हो जाती है और समुद्रगुप्त की मृत्यु के बाद उसका बेटा रामगुप्त शासक बना और वह अपने पद का परिवहन अच्छा से नहीं कर सका, जिसके कारण इस्तीफा दे दिया। रामगुप्त के बाद अगला अगला शासक चंद्रगुप्त द्वितीय बना। चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में विशेष जानकारी मेहरौली के लौह स्तंभ में मिलता है, जो वर्तमान में यह दिल्ली में है। और चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में नवरत्न नवरत्न अकबर तथा चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे। नवरत्न कहाँ थे? अकबर तथा चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे। नवरत्नों में नौ विद्वान संस्कृत भाषा के थे। फिर कृष्ण देवराय के दरबार में अष्टदिग्गज रहा करते थे, जो आठ तेलुगु शासक थे, और शिवाजी के दरबार में अष्ट प्रधान रहा करते थे। चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को पराजित किया और पराजित करने के बाद रूपक नामक चांदी का सिक्का चलाया। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में नौ रत्नों में एक प्रमुख थे, वो थे कालिदास।
और भारत का शेक्सपियर जिसे कालिदास को कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। और कालिदास ने अनेक प्रकार के पुस्तक की रचना की। पहला मालविकाग्निमित्र, अभिज्ञानवंश कुंतलम, रघुवंशम, कुमार संभवम, मेघदूतम, विक्रमोर्वशीय, ऋतु संहार इत्यादि विख्यात पुस्तकें कालिदास ने लिखी। नवरत्न में दूसरा प्रमुख विद्वान आर्यभट्ट थे। आर्यभट्ट ने भी दो पुस्तकों की रचना की, पहला आर्यभट्टियम और दूसरा सूर्य सिद्धांतिका। आर्यभट्ट ने शून्य तथा पाई की खोज किया। ये गणितज्ञ एवं खगोल विज्ञानविद दोनों थे। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय सभी पुस्तकें संस्कृत भाषा में था। संस्कृत भाषा का स्वर्णकाल चंद्रगुप्त द्वितीय या गुप्त वंश में हुआ। प्राकृतिक भाषा का स्वर्णकाल सातवाहन वंश था और हिंदी भाषा का स्वर्णकाल मुगल काल था। फारसी भाषा का स्वर्णकाल मुगल काल था। तेलुगु भाषा का स्वर्णकाल विजयनगर साम्राज्य था। तमिल भाषा का स्वर्णकाल चोल काल था और चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में पहला चीनी यात्री फाहियान आया था। कौन आया था? फाहियान आया था। चंद्रगुप्त द्वितीय के मृत्यु के बाद अगला शासक kumar gupt, kumar gupt प्रथम गद्दी पर बैठा। kumar gupt प्रथम को महेंद्रादिव्य या शंकरादिव्य भी कहा जाता है। kumar gupt प्रथम बौद्ध धर्म को मानता था। शिक्षा का सर्वाधिक विकास kumar gupt प्रथम के समय में ही हुआ। kumar gupt प्रथम ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की। इस विश्वविद्यालय में बौद्ध धर्म की शिक्षा दी जाती थी। kumar gupt की मृत्यु के बाद अगला शासक स्कंदगुप्त थे। कौन थे? स्कंदगुप्त। और सती प्रथा का साक्ष्य स्कंदगुप्त के समय में था। एरन अभिलेख में सती प्रथा का साक्ष्य मिलता है। गुप्त वंश का अंतिम शासक भानुगुप्त या विष्णुगुप्त था। तो दोस्तों आपका थ्योरी समाप्त हुआ। तो आइए प्रश्नों को लगाते हैं। पहला प्रश्न है, चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में विद्या, कला व साहित्य का महान केंद्र कौन सा था? तो वह उज्जैन था। कौन सा था? उज्जैन था। कालिदास की किस कृति की गिनती विश्व की सौ प्रसिद्ध साहित्यिक कृतियों में होती है? तो अभिज्ञान शाकुंतलम। किसकी? अभिज्ञान शाकुंतलम की। वर्तमान गणित में दशमलव प्रणाली आविष्कार का श्रेय निम्न में से किस युग को है? तो यह गुप्त युग। कौन सा युग? गुप्त युग को है दशमलव प्रणाली का आविष्कार। कौन सा गुप्त वंश के पतन का कारण नहीं था? तो कौन सा गुप्त वंश के पतन का कारण नहीं था? तो सत्ता के नियंत्रण के लिए आंतरिक कलह, यह गुप्त वंश के पतन का कारण नहीं था। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने अपने सिक्कों पर अपने बीना बजाते हुए आकृति में अंकित करवाया है? तो बीना बजाते हुए सिक्कों पर समुद्रगुप्त देखा गया था। वह प्रथम भारतीय विद्वान कौन था जिसने गणित को एक पृथक विषय के रूप में स्थापित किया था? तो वह आर्यभट्ट थे। कौन थे? आर्यभट्ट।
आइए नेक्स्ट देखते हैं। गुप्तकालीन पुस्तक नवीन नवीनतकम का संबंध किससे है? तो यह चिकित्सा से। नवीनतकम का संबंध किससे है? चिकित्सा से। तांबा का सिक्का जारी करने वाला पहला गुप्त शासक कौन था? तो रामगुप्त था। कौन था? रामगुप्त। तांबा का सिक्का जारी करने वाला पहला शासक। आइए नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स। मिलान करना है तो मिलान करना है शासक और उसके अभिलेख। तो कौन से शासकों का अभिलेख, कौन सा अभिलेख, ठीक है। तो शासक और अभिलेख को आइए देखते हैं। तो समुद्रगुप्त, तो प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख किसने? समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख। चंद्रगुप्त द्वितीय मेहरौली या लौह स्तंभ अभिलेख में मिलता है। स्कंदगुप्त भीतरी स्तंभ लेख में और बुधगुप्त पहाड़पुर ताम्रपत्र में। किसमें? पहाड़पुर ताम्रपत्र में। ये नेक्स्ट देखते हैं। मुद्रा के प्रकार और उसके शासक। तो कुमार देवी को कुमार देवी चंद्रगुप्त प्रथम के शासक थे। मुद्रा के प्रकार और शासक, तो कुमार देवी मुद्रा के शासक कौन थे? तो चंद्रगुप्त प्रथम। बीना वादन, बीना वादन प्रकार के शासक कौन थे? तो समुद्रगुप्त। चक्र विक्रम प्रकार के शासक कौन थे? चंद्रगुप्त द्वितीय। कार्तिकेय प्रकार का संस्थापक कौन थे? तो कुमार गुप्त। कौन थे? कुमार गुप्त। तो इसका भी आंसर एक होगा। आइए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है शासक और उसके उपाधि स्थल। क्या? शासक और उसके उपाधि। तो क्यों, कौन से शासक को क्या उपाधि मिला था? तो चंद्रगुप्त प्रथम को महाधिराज की उपाधि मिला था, समुद्रगुप्त को अश्वमेघ पराक्रम की उपाधि मिला था, चंद्रगुप्त द्वितीय को परम भागवत की उपाधि मिला था और स्कंद गुप्त को शक्रोपम की उपाधि दिया गया था। तो इसका भी फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट है शासक और उस, उनकी पत्नी। शासक और उनकी पत्नी कौन कौन सी, किसके शासक के कौन सी पत्नियां थी? दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो आइए देखते हैं। चंद्रगुप्त प्रथम की पत्नी का नाम कुमार देवी या लिच्छवी की रानी थी। रामगुप्त ध्रुव देवी, रामगुप्त की पत्नी का नाम ध्रुव देवी था। समुद्रगुप्त की पत्नी का नाम दत्ता देवी। क्या? समुद्रगुप्त की पत्नी का नाम दत्ता देवी। रुद्रसेन द्वितीय की पत्नी का नाम प्रभावती गुप्त था। क्या था? प्रभावती गुप्त। ये नेक्स्ट देखते हैं। किस गुप्त शासक ने दक्षिणा पथ में स्थित बारह राज्यों पर धर्म विजय की? तो किस गुप्त शासक ने बारह राज्यों पर धर्म विजय प्राप्त की? तो यह समुद्रगुप्त ने। किसने? समुद्रगुप्त ने।
सर्व राजोचेच्छा सभी राजाओं को उखाड़ फेंकने वाला की उपाधि किसने धारण की? तो सभी राजाओं को उखाड़ फेंकने वाले की धार समुद्रगुप्त ने। किसने? उपाधि समुद्रगुप्त ने धारण की। किसने अंतिम शक शासक रुद्र सिंह तृतीय को पराजित कर उसकी हत्या कर शकों का अंतिम रूप से उन्मूलन किया? तो किस अंतिम शासक ने? तो यह है चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को पराजित कर उखाड़ फेंका। नेक्स्ट नेक्स्ट है रचनाकार और उसके रचना। तो कौन से रचनाकार के कौन से रचना है? तो आइए आर्यभट्ट। तो आर्यभट्ट के रचना आर्यभट्टियम, आर्यभट्टीय। धन्वंतरी नवीनतकम, धन्वंतरी रचनाकार के रचना कौन है? नवीनतकम। ब्रह्मगुप्त के रचना रचना किसने? तो ब्रह्म ब्रह्मा सिद्धांत ने। किसने? ब्रह्मा सिद्धांत। बारह मिहिर के तो पंच सिद्धांतक। कौन? पंच सिद्धांतक। नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, सुदर्शन झील जिसका निर्माण chandragupt maurya के सौराष्ट्र प्रांत के गवर्नर पुष्यगुप्त ने कराया था तथा जिसकी मरम्मत पहली बार शक शासक रुद्रदमन ने कराई थी, कि दूसरी बार मरम्मत किसने करवाई? तो दूसरी बार इसकी मरम्मत स्कंद गुप्त ने करवाई। किसने? स्कंद गुप्त ने। आइए नेक्स्ट देखते हैं, मिलान करना है। तो प्रशासकीय विभाजन और प्रशासक, तो भुक्ति या प्रांत, भुक्ति या प्रांत, तो उपरिक, इसका प्रशासक कौन था? उपरिक। विषय या जिला विषयपति, नगर नगरपति और ग्राम ग्रामिक। क्या? ग्राम और ग्रामिक कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें भी मिलान करना है। तो कौन सुमेलित नहीं है? कौन पूछ रहा है कौन सा सुमेलित नहीं है? तो महासंधि विग्रहिक युद्ध का शांति का मंत्री, युद्ध व शांति का मंत्री, यह सही है। महादंडनायक सेना का सर्वोच्च अधिकारी, यह भी सही है। विनय स्थिति स्थापक धार्मिक मामलों का प्रमुख अधिकारी, यह भी सही है। महास्वपति गज सेना का अध्यक्ष, यह गलत है, तो यह सुमेलित नहीं है। डी नंबर। आइए नेक्स्ट देखते हैं, क्षेत्र भूमि और उसके कौन से किससे रिलेटेड है। तो क्षेत्र भूमि कृषि योग्य भूमि को क्षेत्र भूमि कहते हैं। किसे? कृषि योग्य भूमि को क्षेत्र भूमि। वास्तु भूमि निवास योग्य भूमि को वास्तु भूमि, वास्तु भूमि निवास योग्य भूमि को कहते हैं। अपहृत भूमि जंगली भूमि को अपहृत भूमि और खिल भूमि कृषि के लिए उपयुक्त भूमि को खिल भूमि कहते हैं। तो इसका भी सामने सामने होगा। इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है? तो आइए देखते हैं। तो किरात जूनियम भारवी यह सही है। राज दस कुमार चरित दंडीन सही है। मृच्छकटिकम शूद्रक ये भी सही है। प्रयाग प्रशस्ति रवि कृति यह सुमेलित नहीं है।
कौन सा सुमेलित नहीं है? आइए इसमें देखते हैं। तो भागभट अष्टांग हृदय सही है, कामंदक नीतिसार यह भी सही है, विशाखदत्त मुद्रा राक्षस यह भी सही है, भर्तृहरि मेघदूतम यह गलत है, यह सुमेलित नहीं है। आइए नेक्स्ट मिलान करना है। तो सूची वन को सूची टू से मिलाएं तो है श्रेष्ठी, श्रेष्ठी मतलब साहूकार, क्या? श्रेष्ठी साहूकार को बोलते हैं। सार्थवाह, सार्थवाह व्यापारी को, और कुलिक, कुलिक शिल्पी या कारीगर को, कायस्थ या लेखक को, कायस्थ किसे? लेखक को। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट है मिहिर कुल का संबंध किससे था? तो मिहिर कुल का संबंध किससे था? तो हुन से था। कौन? हुनों से। कन्नौज को सर्वप्रथम महत्ता प्रदान करने वाले कौन थे? तो कन्नौज को सर्वप्रथम महत्ता प्रदान करने वाले मौखरी थे। कौन थे? मौखरी। गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की वह चंद्रगुप्त द्वितीय। कौन थे? चंद्रगुप्त द्वितीय। कुतुब मीनार के निकट कुतुब मीनार के निकट स्थित लौह स्तंभ वैज्ञानिकों का ध्यान क्यों खींच रहा खींचता है? तो वह उसकी जंगरोधता के कारण। कुतुब मीनार के निकट स्थित लौह स्तंभ वैज्ञानिकों का ध्यान क्यों खींचता है? तो उसकी जंगरोधता के कारण। आइए नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट है प्राचीन भारत में गुप्त काल से संबंधित गुफा चित्रांकन के केवल दो उदाहरण उपलब्ध हैं। इनमें कौन अजंता की गुफाओं में किया गया चित्रांकन है? गुप्त काल के चित्रांकन का दूसरा अवशिष्ट उदाहरण किस स्थान पर उपलब्ध है? तो यह बाघ गुफाओं में उपलब्ध है। कहाँ? बाघ गुफाएं। पुंड्रवर्धन भुक्ति प्रांत अवस्थित है। कहाँ अवस्थित है? तो यह उत्तर बंगाल में। कहाँ? उत्तर बंगाल में अवस्थित है। नेक्स्ट है परम भागवत उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? तो यह समुद्रगुप्त था। कौन था? समुद्रगुप्त। दोस्तों ये वीडियो समाप्त हुआ। अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब।